सल्मान खान बनते जा रहे है ग्लोबल सावरिया उनका जादू फिरंग गर्ल्स पर कुछ ज्यादा ही चल रहा है सल्मान खान की जिंदगी में कई विदेशी लड़कियां आई कई लड़कियां उनकी फैन बनी तो कईयों से करीबी ना ता जोड़ा सल्मान फैंस विदेशों में भी बस्ती हैं पिछले दिनों जब सल्मान आस्ट्रेलिया न्यूजीलेंड और हॉन्ग कॉन के टूर पर गए थे वहां भी विदेशी लड़कियों फिलहाल सल्मान के साथ साई की तरह नजर आती है रोमानिया की मॉडल और एंकर यूलिया वंतूर सल्मान की ममी और परिवार वालों को विदेशी बहू से नहीं है कोई एतराज कुछ दिन पहले सल्मान की मम्मी जिस तरह यूलिया के साथ आई नजर उससे साफ हो गया है कि ये विदेशी हसीना ही बन सकती है कान खानदान की सबसे बड़ी बहु यूलिया वन्तूर रोमानिया की मशूर टेलिविजन एक ट्रेस और होस्ट है सल्मान से यूलिया की मुलाकात डबलिन में हुई थी सल्मान वहाँ फिल्म बोडी गौड की शूटिंग के लिए गए थे सल्मान और यूलिया एक बार मिले तो फिर बहुत अच्छे दोस्त बन गए उसके बाद तो यूलिया का इंडिया आना जाना शुरू हो गया और फिर प्यार परवान चड़ने लगा यूलिया से पहले सल्मान खान की जिंदगी में बहार लेकर आई थी कट्रीना बात दोहजार डार की है तब सल्मान को एश्वर यराय से प्यार में मिले जखम के लिए मरहम की जरूरत थी इसी समय उनका सामना हुआ लंदन से आई कट्रीना से विदेश इबाला कट्रीना बॉलिवुड में अपने पाउं जमाने के लिए ढून रही थी सहारा ऐसे में सल्मान ने कट्रीना के सिर पर अपना हाथ रखा और दोनों ने फिल्म मेंने प्यार क्यों किया में साथ काम किया जैसे ही सल्मान से हुई उनकी दोस्ती कट्रीना को जान गया पूरा इंडिस्ट्री सल्मान खान के साथ 7-7 सालों तक रिलेशन्शिप में रही कट्रीना और हर किसी को था इनकी शादी का इंतजार सल्मान और कट्रीना थे बॉलिवूर्ड के आईडल का पल लंदन की कट्रीना कैप में सेज सल्मान खान बनने ही वाली थी कि उनकी लाइफ में आ गए रनबीर कपूर भले ही कट्रीना अब सल्मान के साथ नहीं है लेकिन यूग की कट्रीना को बॉलेवुड में स्टैबलिश्ट तो सल्मान नहीं किया और यहीं वज़ा है कि कट्रीना के लिए सल्मान अब भी हैं बहुत खास कट्रीना सल्मान की जीवन साथी तो नहीं बन सकी लेकिन इस विदेशी कुड़ी के अब भी गौट फादर बने हुए हैं सल्मान बॉलेवूर्ड का सुल्तान आज कल गोरी मिम पर कुछ ज्यादा ही है मेहरबान सल्मान आए दिन किसी ना किसी विदेशी लड़की को देते हैं अपने साथ प्यार करने का चांस डॉट ब्रिटिश ब्यूटी एमी जैक्सन के साथ भी सल्मान का अच्छा रिश्टा रहा है पिछले दिनों पबर आई थी कि सल्मान ब्रिटेन की रहने वाली एमी जैक्सीन के साथ सिल्वर स्क्रीन शेर करने की प्लानिंग कर रहे है एमी जैक्सन को चुल बुलपान के साथ दबंग टीन में देखा जा सकता है दरसल दबंग टीन में इस बार सुनाक्षी सिनहा के साथ एक और ही रोईं को कास्ट किया रहेगा सल्मान के विदेशी प्रेम को समझना हो तो स्वीडिश ब्यूटी एली एवराम भी इसका अच्छा नमूना है बिग बॉस से अपनी पहचान बनाने वाली स्वीडिश गरल एली एवराम पर तो सल्मान कई साल से है कुर्बान कहात तो ये भी जा रहा है कि सल्मान खान इस फिरंग हसीना के साथ भी ओन स्क्रीन रोमान्स करने का बना रहे है प्लान्ड अब श्री लंकन ब्यूटी जैकलीन के साथ सल्मान की कैसी बॉंडिंग है ये शायद आपको बताने की जरूरत नहीं है जैकलीन तो सल्मान की इस कदर दीवानी है कि वो सल्तान को अपना ला की चार्म तक समझने लगी है सल्मान जैकलीन को फिल्म किक में चांस देकर स्टार बना चुके हैं और इन दिनों सल्मान जैकलीन के साथ फिल्म रेस टीन में काम कर रहे हैं सल्मान खान फिदा कभी क्लाउडिया से सल भी थी वो सल्मान ही थे जिनकी बदौलत जर्मनी की क्लाउडिया को मिला था बिग बॉस में एंट्री का चांस सल्मान ने क्लाउडिया को अपनी फैमिली से भी मिलवाया था कहते हैं सल्मान ने एक दफा कहा भी था कि क्लाडिया उनकी स्पेशल फ्रेंड है क्लाडिया का दिल सल्मान का कुछ ऐसे फिसला था कि वो तो उनसे शादी को हो गई थी तैयार सल्मान पर फिदा होने वाली विदेशी कुडियों में लंदन की हेजल कीत कभी आता है नाम हेजल ने फिल्म बोडी गॉड में किया था सल्मान के साथ काम फिल्म की शूटिंग के वक्त सल्मान और फिरंग हेजल की बढ़ गई थी नज़दी किया सल्मान की बदौलत हेजल को एक आइटम डांच का भी मिला था मौका सल्मान खान की दोस्ती तो पामेला इंड़सन से भी खूब हुई बिक बॉस में जब तक पामेला रही मिहमान सल्मान उनका रखते रहे पासध्यान शो में सल्मान खान ने पामेला को हिंदी तक सिखाई सल्मान और पामेला की शो में अच्छी दोस्ती हो गई थी और पामेला ने सल्मान की जमकर तारीफ की थी